उसके बाद हमारा है logical operator. So logical operator को समझने से पहले हमें कुछ टर्म्स के बारे में जो है बात करना चाहिए कि JavaScript के अंदर जो है एक और इंटरेस्टिंग फैक्ट है जो कि आई थिंक आपको जानना जरूरी है। सो, देखो JavaScript के अंदर कभी भी अगर आपको जीरो, उसके अलावा जो है एक empty array, sorry empty string या नल या अनडिफाइंड, अनडिफाइंड या फॉल्स या N A N basically not a number, जिसके बारे में अभी हमने कोई डिस्कस नहीं करा है, आने वाले वीडियो में हम जो है बात करेंगे। सो, एक चीज़ ध्यान रखना कि इसमें से आपको कोई भी टर्म्स कहीं पे भी दिखता है JavaScript के अंदर तो इसका ऑलवेज जो है वैल्यू रिटर्न होगा वो हमारा रिटर्न होगा फॉल्स। सो ऑलवेज ये चीज़ ध्यान रखना, कहीं अगर आपको जीरो समझ में आता है तो मतलब उसका जो बुलियन वैल्यू है वो हमारा फॉल्स है, एम्प्टी स्ट्रिंग का मतलब उसका बुलियन वैल्यू हमारा फॉल्स फॉल्स है, नल का मतलब जो है हमारा उसका बुलियन वैल्यू जो है फॉल्स है, अनडिफाइंड का मतलब फॉल्स है, और फॉल्स का तो ऑटोमेटिक फॉल्स होगा ही, और नॉट ए नंबर जिसके बारे में हम अभी तक बात नहीं करें, आगे हम बात करेंगे, तो ये भी जो है हमारा ऑलवेज फॉल्स रिटर्न करेगा। सो, इसके अलावा JavaScript के अंदर आप कुछ भी रख, आ, रख लो तो वो उसका जो वैल्यू है वो हमारा ट्रू रिटर्न करेगा। सो, ये याद रखना कि एक्सेप्ट इसके जो भी हमारा वैल्यू होगा वो हमारा ट्रू होगा। अगर इसमें से कोई नज़र आता है तो उसका जो वैल्यू है वो हम हमेशा जो है हमारा फॉल्स रिटर्न होगा। सो ये टर्म्स जो है आपको याद रखना है। सो, इसके बेसिस पे यहाँ पे मैं बात करूँगा logical operator. So logical operator का यूज जो हम इन फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा करने वाले हैं। सो इन टर्म्स को हमें समझना है। सो, ये जो हमारा सबसे पहला लॉजिकल ऑपरेटर है जिसको हम एंड एंड कहते हैं, उसके बाद जो हमारा ये है इसको हम और कहते हैं, और देन जो ये हमारा not, I mean not. So ये हमारा जो है तीन तरीके का लॉजिकल ऑपरेटर है। सो, सबसे पहले हम बात करते हैं एंड एंड। एंड एंड के लिए जो है हमारे पास क्या वैल्यू होना चाहिए वो मैं आपको बताता हूँ कि एंड एंड कैसे काम करता है। सो, अगर आप लॉजिकल ऑपरेटर एंड एंड या और अप्लाई कर रहे हो तो आपके पास जो है टू या मोर देन जो है टू वैल्यू होना चाहिए। सो, सबसे पहले यहाँ पे मैं एंड एंड के लिए जो है बात करता हूँ। तो एंड एंड के लिए अगर हमारा लेफ्ट का वैल्यू ट्रू हो और साथ के साथ एंड एंड और राइट का वैल्यू भी जो है अगर हमारा ट्रू हो तो फाइनल आंसर जो है हमारा ट्रू होगा। उसके बाद अगर लेफ्ट का वैल्यू हमारा ट्रू हो और राइट का वैल्यू अगर हमारा फॉल्स हो तो वो जो हमारा फाइनल आंसर होगा वो हमारा फॉल्स होगा। उसके बाद अगर हमारा लेफ्ट का वैल्यू जो है फॉल्स हो और राइट का वैल्यू अगर हमारा ट्रू हो तो उसका जो हमारा आंसर होगा वो हमारा फॉल्स होगा। उसके बाद जो एक और हमारा सीक्वेंस बन सकता है कि हमारा जो है लेफ्ट का जो है फॉल्स हो और राइट का अगर हमारा ये भी फॉल्स हो तो फाइनल आंसर जो है हमारा फॉल्स होगा। सो, ये चीज़ जो है हमेशा याद रखिएगा कि हमारा जो एंड एंड ऑपरेटर है वो एक ही केस में जो है ट्रू रिटर्न करता है जब लेफ्ट और राइट जो है दोनों ट्रू हो। अगर पहला ही कंडीशन उसको अगर फॉल्स मिल गया तो वो अगला कंडीशन को जो है चेक करने नहीं जाएगा एंड एंड ऑपरेटर के अंदर। ये चीज़ जो है हमेशा याद रखिएगा।
अगर पहला उसको ट्रू मिला तो वो दूसरा भी चेक करेगा, लेकिन पहला ही अगर उसको फॉल्स मिल गया, पहला ही कंडीशन आपने ऐसा डाला कि फाइव जो है लेस देन वन है, तो वो दूसरे कंडीशन एंड एंड के बाद का जो कंडीशन है उसको वो चेक करने ही नहीं जाएगा। ये चीज़ हमेशा याद रखना है कि एंड एंड के अंदर अगर आप कोई कंडीशन लिख रहे हो तो उसके अंदर पहला कंडीशन अगर आपको फॉल्स आएगा तो वो दूसरा कंडीशन चेक नहीं करने जाएगा और ओवरऑल जो है वो हमारा फाइनल आंसर जो है फॉल्स रिटर्न करेगा। सो ये हमारा जो है पहला केस है। अगर पहले अगर हमें ट्रू करता है, पहला कंडीशन अगर यहाँ पे मैं लिखूँ five greater than one, I mean ये ट्रू है, तो वो दूसरे कंडीशन को भी जो है चेक करेगा एंड एंड। सो यहाँ पे एक और कंडीशन लिखूंगा मैं, सिक्स जो है ग्रेटर देन फाइव अगर है तो दोनों अगर हमारा ट्रू हुआ तो वो हमारे ट्रू फाइनल आंसर जो है उसको ट्रू रिटर्न करेगा। अगर ये हमारा यहाँ पे होता सेवन लेस देन फाइव तो ये हमारा जो है फॉल्स रिटर्न कर रहा है। पहला तो हमारा ट्रू था, लेकिन ये जो दूसरा है वो हमारा जो है फॉल्स रिटर्न कर रहा है। आई मीन ये वाले केस को जो है वो फॉलो कर रहा है, तो फाइनल आंसर जो है हमारा क्या रिटर्न करेगा, फॉल्स रिटर्न करेगा। तो ये चीज़ जो है हमारा एंड एंड के अंदर जो है काम होता है। सो, यहाँ पे मैं आपको जो है कंसोल के साथ जो है ये चीज़ें दिखा भी देता हूँ कि कैसे जो है हमारा एंड एंड ऑपरेटर काम करता है। सो, यहाँ पे मैं कंसोल और उसके बाद जो है यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ और ट्रू और एंड एंड यहाँ पे मैं ट्रू करूँगा तो देखो फाइनल आंसर हमारा क्या आना चाहिए, ट्रू आना चाहिए। सो ये हमारा जो है ट्रू आएगा। उसके बाद यहाँ पे मैं कंसोल और उसके बाद यहाँ पे मैं ट्रू, ये हमारा पहला कंडीशन है, आई I mean mean, पहला कंडीशन हमारा ट्रू हो गया। उसके बाद ये दूसरा कंडीशन को भी जो है चेक करने जाएगा। यहाँ पे वन चेक मैं डाल रहा हूँ तो देखो फाइनल आंसर जो है हमारा वो वन आएगा। सो, ये हमेशा याद रखेगा कि जो हमारा एंड एंड ऑपरेटर है वो ऑलवेज क्या चीज़ को रिटर्न करेगा, फर्स्ट फॉल्सी वैल्यू को रिटर्न करेगा और लास्ट जो है हमारा ट्रूथी वैल्यू को जो है रिटर्न करेगा। सो ये चीज़ें जो है आपको थोड़ा सा अभी जो है लॉजिकल लग रहा होगा कि कैसे काम करता है हमारा एंड एंड ऑपरेटर, लेकिन आप जब खुद से कोड करोगे तो उस समय जो है ये चीज़ें जो है ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। यहाँ पे जैसे मैं कंसोल कराता हूँ एक और यहाँ पे फाइव और देन जो है एंड एंड के साथ मैं एक और वन डालता हूँ तो इसका जो आंसर है वो हमारा वन रिटर्न कर रहा है। सो ये चीज़ यहाँ पे भी हमें क्लियर हो रहा है कि ये हमारा फाइव आई मीन ये हमारे उस लिस्ट के अंदर से नहीं है, zero string null undefined false और नॉट. मैंने इसका बोला था कि ये ऑलवेज जो है फॉल्स रिटर्न करेगा, उसके अलावा जो भी है वो हमेशा ट्रू रिटर्न करेगा। सो फाइव जो है ये ट्रू हो गया JavaScript के अंदर। उसके बाद जो है एंड एंड मतलब ये हमारा ट्रू हुआ तो राइट साइड को भी जो है चेक करने जाएगा जो कि हमारा वन है। सो, हमारा ये भी जो है ट्रू है JavaScript के अंदर। सो, हमने JavaScript में second truthy value I mean जो हमारा सबसे लास्ट ट्रूथी होगा वो हमें रिटर्न करेगा और जो हमारा फर्स्ट फॉल्सी वैल्यू होगा वो रिटर्न करेगा। अगर यहाँ पे मैं एक और ऑपरेटर एक और वैल्यू डाल दूँ लेट्स अज्यूम सेवन, तो इसका आंसर जो है सेवन आएगा। जो लास्ट हमारा ट्रूथी वैल्यू होगा उसको जो है एंड एंड हमें रिटर्न करता है। और सेम इसका अपोजिट जो है हमारा और और ऑपरेटर है। सो इसके बारे में जो है आप एक बार खुद से रिसर्च करना, क्योंकि एंड एंड और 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 दोनों जो है सिमिलर है। और के अंदर क्या होता है कि उसके अंदर अगर हमें पहला वैल्यू अगर ट्रू मिल गया तो दूसरा को वो चेक नहीं करने जाएगा। सो और का जो है अगर मैं यहाँ पे ट्रूथ टेबल बनाऊँ तो हमारा ट्रूथ टेबल और के लिए क्या हो जाएगा, पहला वैल्यू अगर ट्रू हो और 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 का जो है हमारा ये सिंबल है, और दूसरा वैल्यू अगर हमारा फॉल्स हो तो फाइनल आंसर भी जो है हमारा ट्रू आएगा। दूसरा पहला वैल्यू हमारा फॉल्स हो और दूसरा वैल्यू जो है अगर हमारा ट्रू हो तो इसका भी आंसर जो है हमारा ट्रू आएगा। उसके बाद ये पहला वैल्यू फॉल्स हो, दूसरा वैल्यू हमारा फॉल्स हो तो फाइनल आंसर जो है हमारा फॉल्स आएगा। और एक और हो सकता है कि दोनों वैल्यू जो है हमारा ट्रू हो तो उन केसेस में मेरा जो आंसर है वो ट्रू आएगा। तो जो हमारा और ऑपरेटर है वो एक समय जो है फॉल्स रिटर्न करता है, जो कि हमारा है दोनों अगर फॉल्स हो। और एक चीज़ हमेशा याद रखिएगा कि और के अंदर एंड के अंदर क्या था कि पहला अगर ट्रू हो तो दूसरा भी चेक करेगा, लेकिन पहला जैसे फॉल्स हो गया वो दूसरा चेक नहीं करने जाएगा। यहाँ पे सेम उसका अपोजिट है हमारा और, तो अगर उसको पहला वैल्यू ही ट्रू मिल गया तो वो दूसरा को जो है चेक करने नहीं जाएगा, वहीं से जो है वो रिटर्न करेगा कि इसका फाइनल आंसर जो है ट्रू होना चाहिए। उसी तरीके से यहाँ पे अगर देखो पहला इसको फॉल्स मिला तो ये दूसरा को जो है चेक करने जाएगा, क्या पता अगर यहाँ पे ट्रू मिल गया तो हमारा जो है फाइनल आंसर ट्रू होने वाला है। सो ये सेम अपोजिट होता है हमारा एंड ऑपरेटर का। और उसके बाद जो है हमारा ये और ऑपरेटर, सो और क्या है, अगर कोई ट्रू है और उसके पहले अगर ऐसा लगा देते हैं, सॉरी और नहीं नॉट, तो इसका मतलब है कि फॉल्स, मतलब जो भी होगा उसका अपोजिट जो है ये कर देगा। और फॉल्स के पहले अगर आप ये यूज करते हो तो इसका मतलब है कि ट्रू, तो जो होगा हमारा बुलियन वैल्यू उसके पहले अगर नॉट लगाते हो तो उसको जो है रिवर्स कर देगा। तो ये हमारा जो है नॉट ऑपरेटर है। तो आई थिंक आपको जो है लॉजिकल ऑपरेटर भी जो है क्लियर होगा। सो, इसका जो भी नोट्स होगा वो भी आपको जो है नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल रहा होगा, वहाँ से भी जो है चेकआउट कर सकते हैं। और बाकी ये जो कोड है वो भी जो है आपको मिल जाएगा। सो, ये जो हमारा सबसे लास्ट ऑपरेटर है जो कि बिटवाइज है, सो, इसको लेकर हम जो है इन फ्यूचर कभी बात करेंगे, क्योंकि बिटवाइज हम ज़्यादा यूज नहीं करते हैं, लेकिन कई बार अगर यूज करना पड़ जाए तो वहाँ पर जो है हम इस ऑपरेटर के बारे में डिस्कस कर लेंगे। लेकिन अगर आप खुद से ओवरव्यू लेना चाहते हो बिटवाइज कैसे काम करता है, बिटवाइज ऑपरेटर को जो है सर्च कर सकते हो। और अगर आपने कोई प्रोग्रामिंग लैंग्वेज पढ़ा होगा तो वहाँ पर भी जो है बिटवाइज जो है हम यूज करते हैं, तो सेम काम होता है JavaScript के अंदर भी। तो आई होप आपको जो है ये पूरा ऑपरेटर जो है JavaScript के अंदर जो है क्लियर होगा। अब हम यहाँ पे जो है कुछ एमसीक्यू क्वेश्चन आपके साथ शेयर करने जा रहे हैं और आपका काम क्या है कि उसका जो भी करेक्ट आंसर होगा वो हमें कमेंट में आप बताएंगे। सो, सबसे पहला जो क्वेश्चन है वो हमारा ये है, देन ये हमारा जो है सेकेंड क्वेश्चन है, उसके बाद जो है ये हमारा जो है थर्ड क्वेश्चन है। आप स्क्रीनशॉट भी जो है ले सकते हो बीच में। देन ये हमारा जो है फोर्थ क्वेश्चन है। सो, ये चारों क्वेश्चन का जो है आंसर आपको हमें कमेंट में बताना है। तो आज के लिए इतना ही, हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम नेक्स्ट वीडियो में जो है JavaScript के एक और नए कंसेप्ट के बारे में बात करेंगे।